कंपनी आपसे रॉयल्टी के नाम पर कुछ भी नहीं लेती है, डिस्काउंट पर बहुत फोकस करता है कि ग्राहकों का फायदा हो और अपने फ्रेंचाइजीज को पर कस्टमर प्रॉफिट बढ़ाने पर जोर दिया, क्योंकि कंपनी का फोकस इस चीज के ऊपर है कि जिसने हमारे साथ इन्वेस्ट किया है वो कमाए। दोस्तों, इस चैनल पर जितने भी कमेंट्स आते हैं या फिर हमारे पास कॉल्स आते हैं या फिर लोग हमसे मिलने आते हैं, तो उनमें से सबसे ज़्यादा लोग मुझसे पूछते हैं कि कोई supermarket franchise के बारे में बताओ, kirana store franchise के बारे में बताओ। ऑलरेडी मैंने अपने इस चैनल पर कुछ kirana store franchise के बारे में बताया है, लेकिन लोग हमेशा नए ऑप्शन की तलाश में रहते हैं। तो आज मैं आपके लिए ढूंढकर एक बिल्कुल नया ऑप्शन लेकर आया हूं जो पिछले दो सालों से बहुत सक्सेसफुली रन कर रहा है और ना कि सिर्फ दिल्ली में बल्कि दिल्ली से बाहर भी इनके आउटलेट्स हैं जो बहुत ही सक्सेसफुली रन कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं doctor Ashish Agarwal, founder of franchise Batao, आज आपसे बात करने वाला हूं एक किराना supermarket franchise opportunity के बारे में। और ये जो Franchise Opportunity जिस ब्रांड की मैं आपको बताने वाला हूं, इस ब्रांड का नाम है Trolly Boy. जी हाँ दोस्तों, नाम में ही जैसे ट्रॉली आ गई है तो supermarket में ट्रॉली के बिना तो काम नहीं हो सकता। लोग supermarket जाते ही इसलिए हैं कि वो अपनी मनपसंद की वस्तुएं खरीद सके, लोग अपने हाथ में लेकर फील ले सके प्रोडक्ट का और उसके बाद उसे ट्रॉली में रख सके। और लोगों की इसी नीड को देखते हुए इस कंपनी का नाम रखा गया Trolly Boy. Trolly Boy की शुरुआत 2020 में हुई और ये बहुत तेजी से ग्रो कर रही है और अभी तक इनके 20 से ज्यादा आउटलेट Pan India खुल चुके हैं। जहां पर भी इनके आउटलेट ओपन होते हैं, सबसे ज्यादा कंपनी फोकस करती है कि वहां पर मार्केटिंग और ओपनिंग सेरेमनी के जरिए लोगों को अवेयरनेस फैलाई जाए। मैं इस कंपनी के बारे में कुछ और बताऊं उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा इनकी यूएसपी क्या है। दोस्तों, आ, किसी भी ब्रांड को चलाने के लिए उसका ब्रांड प्रमोशन और मार्केटिंग जरूरी होती है और Trolly Boy इस चीज पर फोकस करता है कि हम किस तरीके से अपने स्टोर्स की ब्रांड प्रमोशन करें। जहां पर भी इनके स्टोर खुलते हैं वहां पर ये अलग-अलग सेलिब्रिटीज या फिर वहां के नेता या फिर वहां के जो भी एच एन आई क्लाइंट्स हैं उनको इनवाइट करते हैं और एक अच्छा सा ओपनिंग फंक्शन करते हैं, जिसके के जरिए वहां के लोगों को पता चल जाता है कि हमारे इलाके में एक नया supermarket ओपन हुआ है और लोग माउथ टू माउथ इसकी पब्लिसिटी करते हैं, जिसके के जरिए नए कस्टमर आपके पास आ जाते हैं। ये तो पहली यूएसपी हो गई कि ओपनिंग सेरेमनी। दूसरा, अपने एरिया में मार्केटिंग के ऊपर स्पेशल फोकस करते हैं। जो कंपनी डिजिटल मार्केटिंग के जरिए प्रमोशन करती है वो तो करती ही है, उसके अलावा भी जो Franchise होती है उसे लोकल मार्केटिंग कैसे करें इसकी पूरी ट्रेनिंग दी जाती है ताकि वो लोकल एरिया में भी मार्केटिंग करके अपने ब्रांड को लोगों तक पहुंचा सके। अब यहां पर दोस्तों आपकी मार्केटिंग हो गई, एक बार आपके पास फुटफॉल तो आ जाएगा, लेकिन क्या वो फुटफॉल बार-बार रुकेगा आपके पास? नहीं। उसके लिए कस्टमर को चाहिए एक अच्छा एक्सपीरियंस, कस्टमर को चाहिए क्वालिटी प्रोडक्ट विद डिस्काउंट्स। अब क्वालिटी प्रोडक्ट की हम बात करें तो जितने भी supermarket हैं सारे ब्रांडेड प्रोडक्ट ही मिलते हैं, भले वो एच यू एल ले लीजिए, पी एन जी ले लीजिए, डाबर, ब्रिटेनिया, हल्दीराम से, मतलब कोई भी आप ब्रांड ले लीजिए, बड़ा ब्रांड, ये सारे ब्रांड मिलते हैं। साथ साथ में जिस इलाके में स्टोर खुलता है वहां के लोकल प्रोडक्ट भी मिल जाते हैं। तो प्रोडक्ट तो हर जगह मोर और लेस सेम ही मिलते हैं, आपको किसी भी supermarket में ऐसा नहीं है कि कोई बिस्किट अपने ब्रांड का बेच रहा है या फिर ब्रिटेनिया का बिस्किट नहीं बेच रहा, पार्ले का बिस्किट नहीं बेच रहा, यूनिबिक का बिस्किट नहीं बेच रहा। बिस्किट तो सारे ही मिलेंगे, थम्सअप भी मिलेगी आपको, पेप्सी भी मिलेगी, सब चीज़ें मिलेंगी मिलेंगी, वही सब चीज़ें मिलनी है। लेकिन वहां पर आपको डिस्काउंट क्या मिल रहा है? तो Trolly Boy डिस्काउंट पर बहुत फोकस करता है कि ग्राहकों का फायदा हो, ग्राहकों के लिए समय समय पर स्कीम्स लाने पर काम करता है ताकि लोगों को स्कीम्स भी दी जाएं। और इसके अलावा काम करता है कि हम किस तरीके से एक अच्छा यूजर एक्सपीरियंस दे पाएं, लोगों को ईज ऑफ परचेज दे पाएं, इस चीज के ऊपर फोकस करता है, जिससे कि इनके ग्राहक इनके पास रिटेन रहते हैं और वो माउथ पब्लिसिटी के जरिए नए लोग भी लेकर आते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, Trolly Boy की यही यूएसपी है जिसके के जरिए ये डे बाय डे आगे बढ़ रहे हैं। अब दोस्तों अगर आप इस ब्रांड की Franchise लेना चाहते हैं तो पहले जान लीजिए यहां पर आपको क्या मिलेगा। जैसे कि मैंने बात की ग्रोसरीज की, तो ग्रोसरीज की तो एक बहुत बड़ी रेंज आपको मिलेगी मिलेगी। ग्रोसरीज अपने आप में एक बहुत बड़ा एसकेयू है, तो वो तो आपको Trolly Boy के स्टोर्स पर मिलेगा ही मिलेगा। और जितने भी बड़े supermarket खुलेंगे जहां पर स्पेस होगा और इन्वेस्टमेंट कांस्टेंट नहीं होगा, वहां पर आपको लगेजेस मिलेंगे, वहां पर आपको इलेक्ट्रॉनिक गुड मिलेंगे, वहां पर आपको हाउस होल्ड आइटम्स मिलेंगी, बहुत सारी आपको वेराइटी ऑफ चीजें मिलेंगी जिससे कि आपकी डेली की सेल्स इंक्रीज हो। जी हाँ फ्रेंड्स, कस्टमर वही है, एक बार आपकी दुकान पे आ रहा है, झाड़ू पोछा खरीदने कहीं और जाएगा, राशन खरीदने कहीं और जाएगा, अपने घर के लिए बैग खरीदने कहीं और जाएगा, कुछ इलेक्ट्रॉनिक आइटम खरीदना उसके लिए कहीं और जाएगा। उसकी जगह Trolly Boy क्या कर रहा है, मल्टीपल प्रोडक्ट आउटलेट ओपन कर दिया, जिससे कि वो मल्टीपल प्रोडक्ट्स एक ही स्टोर में मिल रहा है, जिससे कि आपके पास एक ग्राहक आ रहा है, उसकी भी परचेज साइज बढ़ गया, टिकट साइज आपका बढ़ गया, मतलब आपका प्रॉफिट बढ़ गया पर कस्टमर प्रॉफिट। जी हाँ दोस्तों, इसे कहते हैं कि हम किस तरीके से अपना पर कस्टमर प्रॉफिट बढ़ाएं। तो Trolly Boy ने इस पर काम किया और अपने फ्रेंचाइजीज को पर कस्टमर प्रॉफिट बढ़ाने पे जोर दिया, और ये पर कस्टमर प्रॉफिट हर business को बढ़ाना चाहिए। तो आप भी अगर अपना पर कस्टमर प्रॉफिट बढ़ाना चाहते हैं तो मुझसे कंसल्ट करिए, बातचीत करिए, मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप अपने business में अपना पर कस्टमर प्रॉफिट बढ़ा सकते हैं। तो यहां पर Trolly Boy ने इस पर जोर दिया। अब यहां पर दोस्तों ये सारे तो प्रॉफिट्स हैं, नॉर्मल चीजें हैं, बहुत सारी चीजें हैं, आपको ये सब चीजें मिल रही हैं। लेकिन अगर आप इनकी Franchise लेना चाहते हैं तो कैसे मिलेगी, ये आप जानना चाहते हैं, बिल्कुल जानना चाहते होंगे, तभी तो आप अभी तक ये वीडियो देख रहे हैं और इसीलिए आप मेरे चैनल पर आते हैं। दोस्तों यहां पर मैं आपको बता दूं कि Trolly Boy दो तरीके से आपको Franchise दे रहा है। पहला है फोको मॉडल, दूसरा है फोफो मॉडल। अब अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो शायद आपको नहीं पता होगा कि फोको मॉडल एंड फोफो मॉडल क्या होता है। दोस्तों फोको मॉडल वो होता है जिसमें कि आप केवल इन्वेस्ट करते हैं, कंपनी आउटलेट रन करती है। जी हाँ दोस्तों, Franchise ऑन कंपनी ऑपरेटेड, मतलब आपने केवल इन्वेस्टमेंट किया, सारा ऑपरेशन का खर्चा सब चीजें कंपनी करती है और आपको एक फिक्स्ड इनकम हर महीने मिलती रहेगी।
और इसके विपरीत जो दूसरा होता है फोफो मॉडल, जहाँ पर कि Franchise ही सारा इन्वेस्टमेंट करती है और Franchise ही ऑपरेट करती है, सारा खर्च भी Franchise ही करती है। इन दोनों आउटलेट में मैं सबसे पहले आपको बता दूँ कि आपका Franchise फीस कितनी है। तो आपकी Franchise फीस जो होगी वो होती है आपकी साढ़े तीन लाख रुपए। जी हाँ दोस्तों, साढ़े तीन लाख रुपए आपको Franchise फीस देनी होती है। अगर आप आइदर फोफो मॉडल ले लीजिए या फोको मॉडल ले लीजिए, दोनों ही मॉडल में आपको साढ़े तीन लाख रुपए Franchise फीस देनी होती है।
इसके अलावा आपको आपके सेंटर के हिसाब से जितना बड़ा आप स्टोर खोलेंगे आपको उतने काउंटर्स लगाने पड़ेंगे और हर काउंटर पर आपको एक लॉगिन सॉफ्टवेयर लेना पड़ेगा। तो हर लॉगिन सॉफ्टवेयर का आपको साठ हज़ार रुपये कंपनी को पे करना पड़ता है। आपके काउंटर के हिसाब से हम आपको गाइड करेंगे कितने लॉगिन सॉफ्टवेयर आपके लिए मैंडेटरी हैं।
अब यहाँ पर ये आपके दो इन्वेस्टमेंट हो गए। इसके अलावा जो तीसरा इन्वेस्टमेंट आता है वो आता है इंटीरियर का। जब आप grocery store ओपन करेंगे, supermarket ओपन करेंगे, तो आपको इंटीरियर कराना होगा, आपको रैक लगाने होंगे, एसी लगाना होगा, आपको काउंटर लगाना होगा, बाहर का बोर्ड लगाना होगा, ये सब चीज़ें आपको करनी पड़ेंगी। लाइटिंग, फ्रिज, ये सारा आपका इंटीरियर में आ गया, ये इंटीरियर आपको करना पड़ेगा। और उसके बाद स्टॉक, तो ये सारी इन्वेस्टमेंट है। तो ये इन्वेस्टमेंट कितनी होगी और कैसे होगी, आइए जान लेते हैं। अगर आप फोफो मॉडल ले रहे हैं तो Franchise फीस साढ़े तीन लाख रुपए है। अब यहाँ पर आप कम से कम 500 स्क्वायर फीट के इलाके में भी अपना स्टोर ओपन कर सकते हैं। अगर आपके पास 500 स्क्वायर फीट का भी इलाका है तो आप केवल grocery store के साथ आप जा सकते हैं, ग्रोसरी supermarket आप ओपन कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपका इन्वेस्टमेंट कितना आएगा, साढ़े तीन लाख और साठ हजार का एक इन्वेस्टमेंट हो गया। दो हजार रुपए पर स्क्वायर फीट के हिसाब से दस लाख रुपए का आपको स्टॉक परचेज करना पड़ेगा। जितनी भी स्क्वायर फीट के एरिया है, पर स्क्वायर फीट का दो हजार रुपए का इनका रेट है कि इतना स्टॉक रहेगा तभी वो पूरा स्टोर आपका फुल हो पाएगा। और ऑन एन एवरेज हजार से बारह सौ रुपए के आसपास पर स्क्वायर फीट का इंटीरियर का कॉस्ट आता है। जी हाँ फ्रेंड्स, ये आपका जो एक्चुअल कॉस्ट आएगा वही होगा। इसमें आपको एवरेजली बारह सौ रुपए का कॉस्ट आता है। 500 स्क्वायर फीट का एक स्टोर बनाने के लिए, कंप्लीट स्टोर बनाने के लिए 6 लाख रुपए के आसपास आपके खर्च हो जाते हैं। तो टोटल इन्वेस्टमेंट की अगर हम बात करें तो 20 लाख रुपए में आपका 500 स्क्वायर फीट का पूरा स्टोर बनकर तैयार हो जाता है। जितना बड़ा स्टोर खोलेंगे इन्वेस्टमेंट आपकी बढ़ जाएगी, प्रोडक्ट की रेंज बढ़ जाएगी, आपकी प्रॉफिट बढ़ जाएगी। यहां पर कंपनी आपसे रॉयल्टी के नाम पर कुछ भी नहीं लेती है। पहले 10 लाख पर आपको जीरो रॉयल्टी देनी है और उसके बाद आपको मात्र दो परसेंट रॉयल्टी देनी है, क्योंकि कंपनी का फोकस इस चीज के ऊपर है कि जिसने हमारे साथ इन्वेस्ट किया है, जिसने कंपनी के साथ इन्वेस्ट किया है, Trolly Boy के साथ इन्वेस्ट किया है, वो कमाए। अगर सारी कमाई कंपनी ले जाएगी तो आपके पास क्या बचेगा? क्योंकि यहां पर मैं आपको बता दूं, अगर कोई कंपनी कहती है कि grocery store में आपको तीस परसेंट का मार्जिन है, चालीस परसेंट का मार्जिन है या फिर पच्चीस परसेंट का मार्जिन है, तो ग्रोसरी स्टोर्स में इतने मार्जिन कभी नहीं होते हैं। बट ऑब्वियस है कि अगर आप मॉडर्न kirana store खोल रहे हैं, मॉडर्न grocery store खोल रहे हैं, तो वहां पर ट्रेडिशनल स्टोर से थोड़ा सा मार्जिन ज्यादा होता है, क्योंकि आपको मॉडर्न आउटलेट का एक्स्ट्रा बेनिफिट मिल जाता है। जैसे कि हम बात करें किसी एक प्रोडक्ट की, एक्स वाई जेड ब्रांड की, तो वो अगर नॉर्मली चौदह से पंद्रह परसेंट का मार्जिन देता है तो मॉडर्न kirana store को वो बीस परसेंट का मार्जिन दे देता है। लेकिन आपको इसके उलट आपको मॉडर्न स्टोर में डिस्काउंट्स भी देने होते हैं। ट्रेडिशनल स्टोर्स पर एमआरपी पर माल सेल होता है, लेकिन मॉडर्न स्टोर्स पर अगर आप एमआरपी पे माल सेल करेंगे तो आपको माल बिकेगा ही नहीं।
इसलिए आपको डिस्काउंट देने पड़ेंगे। ब्रांडेड आइटम के ऊपर भी आपको दो परसेंट से लेकर पांच परसेंट तक डिस्काउंट देने पड़ते हैं और नॉन ब्रांडेड के ऊपर तो आपको दस परसेंट से लेकर पचास परसेंट तक का डिस्काउंट जाता है। यहां पर मैं आपको बता दूं, ये डिस्काउंट्स ही हैं जो कस्टमर को अट्रैक्ट करते हैं और इसी वजह से जो Trolly Boy है ये बहुत तेजी से ग्रो कर रहा है, क्योंकि ये अपना कस्टमर का ध्यान रखते हैं। कस्टमर जब बने रहेंगे तो आपका business तो प्रॉफिट करेगा ही करेगा। तो यहां पर आपका बात हो गई हमने की फोफो मॉडल की। इसके उलट आ जाते हैं फोको मॉडल। अब फोको मॉडल कब लेना चाहिए कब नहीं लेना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अगर आप समय लगा सकते हैं, आपके पास इन्वेस्टमेंट है और आप थोड़ा समय लगा सकते हैं, तो हमेशा फोफो मॉडल पर जाएं, फोको मॉडल पर ना जाएं, क्योंकि यहां पर आप पूरी कैपिटल कंपनी को देते हैं, कंपनी ऑन करती है, कंपनी रन करती है और रन करने के बदले कंपनी सेल्स का दस परसेंट आपको देती है। जी हाँ फ्रेंड्स, कंपनी सेल्स का दस परसेंट आपको देती है, जितनी भी सेल्स होगी। जैसे मान लीजिए आपकी सेल्स कितनी हुई दस लाख की, तो एक लाख रुपए आपको मिल जाएगा। बीस लाख की सेल हुई तो आपको दो लाख रुपए मिल जाएंगे। तो लेकिन स्टोर को कंपनी रन करेगी। यहां पर जो आपकी इन्वेस्टमेंट आएगी, इन्वेस्टमेंट मैं आपको बता देता हूं, कम से कम एक हज़ार स्क्वायर फीट का स्टोर कंपनी खोलेगी, उससे छोटा स्टोर नहीं खोलेगी। लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, लोकेशन अगर अप्रूव होगी उसके बाद ही स्टोर खोला जाएगा। तो आपकी लोकेशन पसंद आ गई, चीजें पसंद आ गई, उसके बाद कंपनी आपके स्टोर ओपनिंग पर फोकस करेगी। अब यहां पर ये दो चीजें कंपनी ने देख ली। आपको अगेन Franchise फीस साढ़े तीन लाख है, इसके अलावा पच्चीस सौ रुपये पर स्क्वायर फीट का आपको स्टॉक देना है जो कि फुल्ली रिफंडेबल है। जब भी आप स्टोर छोड़ेंगे आपको पच्चीस सौ रुपये पर स्क्वायर फीट आपको वापस हो जाएगा। और इसके अलावा आपको इंटीरियर एंड ऑपरेशनल के लिए दो हज़ार रुपये पर स्क्वायर फीट कंपनी को पे करने होते हैं। ये दो हज़ार रुपये पर स्क्वायर फीट है, ये नॉन रिफंडेबल है। इसका आप जब भी चाहे अपने स्टोर की पोजीशन ले सकते हैं, जो आपका आइटम है वो आपका रहेगा। जैसे कि दोस्तों रैक्स है, एसी है, फ्रिज है, ये सब चीजें आपकी ही रहेंगी, आपका एसेट है, लेकिन ये नॉन रिफंडेबल नहीं है। कंपनी बायबैक नहीं करेगी, कंपनी आपका सेल कराने में जरूर हेल्प कर देगी। दो हजार रुपए पर स्क्वायर फीट का ऑपरेशनल प्लस में आपका ये इंटीरियर का कॉस्ट हो गया। तो अब एक हजार स्क्वायर फीट में आपका इन्वेस्टमेंट कितना जाएगा, पच्चीस सौ प्लस में दो हजार, पैंतालीस सौ रुपए पर स्क्वायर फीट, पैंतालीस लाख रुपए, साढ़े तीन लाख रुपए का आपका Franchise फीस, मतलब कि उनचास लाख रुपए कम से कम आपका इन्वेस्टमेंट जाएगा। तो अगर पचास लाख या उससे ज्यादा है तो आप फोको मॉडल पर जाएं, अगर उससे कम इन्वेस्टमेंट करना है तो आप फोफो मॉडल पर जाएं। लोग फोफो मॉडल पर दो दो हज़ार स्क्वायर फीट, पाँच पाँच हज़ार स्क्वायर फीट का स्टोर खोल रहे हैं, क्योंकि लोगों को पता है कि यहाँ पर सेल्स अच्छी आती है, प्रॉफिट अच्छा आता है। जब लोग फोफो मॉडल में Franchise खोलते हैं तो उनका इन्वेस्टमेंट उनके पास रहता है, वो हमेशा सेफ एंड सिक्योर रहते हैं, इसी वजह से लोग फोफो मॉडल पर जाते हैं। तो अगर आप फोफो मॉडल या फोको मॉडल दोनों में से किसी भी मॉडल पर जाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर नंबर दे दिया गया है, डिस्क्रिप्शन में सारी डिटेल दे दी गई है, कॉन्टेक्ट करें और Trolly Boy की Franchise अपने शहर में ओपन करें। ओपन करने के लिए प्रक्रिया क्या है दोस्तों, सबसे पहले कंपनी आपकी प्रोफाइल चेक करती है। प्रोफाइल चेक करने के बाद लोकेशन चेक करती है। लोकेशन के बाद आपसे इनिशियल एक अमाउंट लिया जाता है। अमाउंट जब आपका आ जाता है कंपनी के पास तो कंपनी आपके स्टोर पर काम करना शुरू करती है और काम करते करते आपसे 100 परसेंट आपकी जो अमाउंट है वो ले ली जाती है और इन द मीन वाइल आपको स्टॉक ट्रांसफर कर दिया जाता है। जब आपका पूरा स्टोर रेडी हो जाता है, आप अपना मुहूर्त निकाल लीजिए, आप एक अच्छी सी लॉन्च पार्टी रखिए, लोगों को बुलाइए और एक धमाकेदार लॉन्च करिए, सेल करना शुरू करिए और प्रॉफिट कमाना शुरू करिए। ये इनका पूरा प्रोसेस है। तो दोस्तों, Trolly Boy एक उभरता हुआ ब्रांड है। आप अपने लेवल पर जांच पड़ताल करें, आपको अच्छा लगता है ये ब्रांड, आप जरूर शुरू करें। ऐसी बहुत सारी Franchise हैं, नए नए ब्रांड्स आ रहे हैं, तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। तो आप भी अगर ऐसे किसी ब्रांड के बारे में जानना चाहते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। आज मैंने आपको बताया एक उभरती हुई supermarket franchise के बारे में जिसका नाम है Trolly Boy. आप भी अपनी ट्रॉली आगे बढ़ा सकते हैं with the help of Trolly Boy. दोस्तों, ऐसे ही वीडियोस के लिए देखते रहिए Franchise Batao. मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं इस वीडियो को पूरा देखने के लिए। अगर अच्छा लगा हो लाइक एंड शेयर करिए। आप इस business को कब से शुरू करना चाहते हैं नीचे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। और अगर आपके मन में कोई क्वेरी है तो मुझसे मिलें, बात करें। जय हिंद, जय भारत।